हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? स्वागत है आपका हमारे YouTube Channel Wideknowledge में। जैसा कि स्क्रीन पर आपको एक Semicircle नजर आ रहा होगा जिसका सेंटर पॉइंट है ओ और एक Chord नजर आ रही होगी ए बी जिसका लेंथ है 12 और इस Chord पर एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ की गई है जिसका लेंथ है 8। तो यहाँ पर आपको diameter इसका फाइंड आउट करना है Semicircle का। दोस्तों ये क्वेश्चन सॉल्व करना आपको आ रहा है तो वीडियो को अभी पॉज करिए और हमें आपका आंसर रिप्लाई करिए कमेंट बॉक्स में। दोस्तों नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, इसको सिंपल तरीके से हम वीडियो के एंड तक सॉल्व करना सीखेंगे। तो दोस्तों इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को subscribe करना नहीं भूलें और शेयर करना नहीं भूलें। दोस्तों Geometry में एक रूल होता है, किसी सर्किल के अंदर अगर सेंटर पॉइंट से उसके Chord पर परपेंडिकुलर एक लाइन ड्रॉ की जाए तो वो परपेंडिकुलर लाइन उस Chord को दो बराबर पार्ट में डिवाइड करती है। तो यहाँ पर इस Semicircle के रूल में जो ए बी Chord है उसकी लेंथ 12 है, उस पर एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ की गई सेंटर पॉइंट से, तो वो इस ए बी को दो बराबर पार्ट में डिवाइड करेगी। यानी कि इसका लेंथ 12 है तो ये 6 और 6 में दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगी, यानी कि इसका लेंथ भी 6 हो जाएगा और इसका लेंथ भी 6 हो जाएगा। तो हमने ए बी Chord को दो बराबर पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, ए सी 6 सी बी 6। अब हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं सेंटर पॉइंट ओ से ए तक, जिसको हमने नाम दिया आर, और जो आर रहेगा वो इस Semicircle का radius रहेगा। तो अब यहाँ पर एक ट्रायंगल नजर आ रहा होगा ए सी ओ। ए सी ओ में सी जो एंगल है वो 90 डिग्री है, तो यहाँ पर ये बन गया right angle triangle A C O. तो right angle triangle A C O में हम पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या बोलता है कि अगर उसका बेस ए है और हाइट बी है तो उसका जो डायगोनल होगा वो c is equal to under root A square plus B square के बराबर होगा। तो यहाँ पर जो डायगोनल होगा हमारा इस राइट एंगल ए सी ओ में वो आर होगा, यानी कि आर जो कि है radius के बराबर है, ठीक है। तो हमारे पास radius क्या आ जाएगी, अंडर रूट ऑफ 6 का स्क्वायर प्लस 8 स्क्वायर। तो यहाँ पर इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो 6 का स्क्वायर 36 और 8 का स्क्वायर 64। तो यहाँ पर दोनों को ऐड करके लिखेंगे तो हमारे पास 100 आ जाएगा। अब इसका रूट हटाएंगे तो हमारे पास 10 आ जाएगा, जो कि इसका किसके बराबर होगा, आर के, यानी कि radius हमारे पास आ गई, ठीक है। Radius हमारे पास आ गई, यानी कि इसको इक्वल कर देते हैं 10 के, r is equal to 10। तो हमारे क्या आ गया, आर आ गया हमारे पास 10, यानी कि Semicircle का जो radius आ गया हमारे पास वो आ गया 10। अब हमें diameter निकालना है, तो diameter क्या होगा, diameter होता है आर प्लस आर, यानी कि यहाँ से जो लेंथ होगी यहाँ तक की वो कितनी होगी, टू आर, यानी कि ये आर है और ये आर है, तो ये टोटल लेंथ जो होगी वो diameter के बराबर होगी। तो diameter क्या लिख दिया हमने, टू टाइम्स ऑफ आर, और आर की वैल्यू हमें पता है, यानी कि radius हमें पता है, तो टू मल्टीप्लाई बाय radius कितनी है, टेन, तो यहाँ पर हमारे पास ट्वेंटी क्या आ गया इसका diameter, तो डाया क्या इतना आ गया, ट्वेंटी। यही हमारा आंसर है दोस्तों। दोस्तों ये क्वेश्चन सोल्व करना आपको अच्छा लगा हो, सॉल्यूशन अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe कर दीजिए और शेयर करना नहीं भूलें। Thank you, thank you so much.